Hello friends, welcome back to my channel. Friends, क्या आप भी dark brown colour चाहते हैं बालों में कलर करने का सोच रहे हैं? अभी अभी आपके बाल वाइट होना शुरू हुए हैं या फिर आप मेहंदी लगाना बालों में पसंद करते हैं तो आप इस तरह से Heena pack बनाकर अपने बालों में अप्लाई कीजिए। इसके लिए आप लोहे के बर्तन में एक से डेढ़ गिलास पानी लीजिए और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच चाय की पत्ती, जो हम चाय बनाने के लिए यूज़ करते हैं वही। और इसके साथ मैंने डाला है आंवला और कलौंजी का पाउडर। ये आप घर पे ही पीस कर रख सकते हैं ड्राई आंवला और कलौंजी को। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच कॉफ़ी पाउडर। और इसके साथ अब हम लेंगे एक पोटैटो। आपने पोटैटो को अच्छी तरह से धो लेना है और उसके छिलके हमें चाहिए, वो हम इसमें डालेंगे। इससे बालों का कलर ब्लैक होता है। अब एक मैं डाल रही हूँ इसमें हिबिस्कस फ्लावर। ये बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। और अब मैं डाल रही हूँ कत्था। इसे आपने ग्राइंड कर लेना है। ये आपको पंसारी की शॉप से इजीली मिल जाएगा। इसे आपने 15 से 20 मिनट तक अच्छी तरह बॉईल करना है, जिससे इस पानी का कलर डार्क हो जाएगा। फ्रेंड्स, अभी एक चीज़ मैं और डालना भूल गई, वो मैं आपको बता दूँ। इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच मेथी दाना पाउडर। इससे बाल हमारे स्मूथ रहेंगे और काले भी होंगे। तो ये भी आप ज़रूर डालना, इसमें भूलना नहीं। इन सबको आपने अच्छी तरह बॉईल कर लेना है। और 15 से 20 मिनट हो चुके हैं, गैस ऑफ कर देते हैं। इसे ओवरनाइट हम ऐसे ही छोड़ देंगे। नेक्स्ट मॉर्निंग देखिए इसका कलर कितना डार्क हो चुका है। ये जो डिकॉक्शन तैयार हुआ है, अब हमें इसे छान कर रख लेना है। आप चाहें तो दो बार यूज़ करने के लिए भी एक साथ बनाकर आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। ये 10 से 15 दिन तक आराम से चल जाता है, ख़राब नहीं होगा। अब इसे एक गिलास में डाल लेंगे और इससे आप जब भी आप Heena pack बनाएंगे आपके बालों में बहुत अच्छा कलर आएगा। अब मैं अपने बालों में जितनी मेहंदी लगाती हूँ मैं उतनी ले रही हूँ, आप अपने बालों के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मैंने चार चम्मच मेहंदी के लिए हैं। और ये जो हमने डिकॉक्शन तैयार किया है उसे थोड़ा-थोड़ा डालते हुए हम इसका एक अच्छा सा पैक तैयार करेंगे।
अगर आप पहली बार मेहंदी लगा रहे हैं तो अपने बालों में इस तरह से मेहंदी बनाकर लगाइए, बहुत अच्छा कलर आता है इससे। अगर आप काफ़ी टाइम से मेहंदी यूज़ कर रहे हैं और आपको कलर अच्छा नहीं मिल रहा है तो तो भी आप इस तरह से Heena pack बनाइए और अपने बालों में अप्लाई कीजिए, इससे बहुत अच्छा कलर आता है। और एक बात मैं आपसे और कहना चाहूँगी कि अगर आप Indigo लगाते हो या आप कोई केमिकल वाली ब्लैक डाई लगाते हो तो आपने नोटिस किया होगा कि जो हमारे बालों की जो रूट्स रूट्स हैं वो तो वाइट हो जाती हैं और स्ट्रैंड्स ब्लैक रह जाते हैं। होता है ना ऐसे? तो फिर आप, अगर आप मेहंदी अप्लाई करते हो तो वो रूट्स ऑरेंज हो जाएँगी और स्ट्रैंड्स ब्लैक रह जाएँगी। तो बाल आपके डबल शेड दिखने लगेंगे जो कि बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। आपको भी अच्छे नहीं लगते होंगे, मुझे तो बिल्कुल भी नहीं अच्छे लगते। तो इसके लिए आप उसके ऊपर से Indigo अप्लाई कीजिए। Indigo से नेचुरल ब्लैक कलर आएगा, बहुत प्यारा कलर आता है। अगर आप Indigo लगाने का तरीका देखना चाहते हैं तो मैंने एक वीडियो शेयर किया हुआ है, मैं उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक कर लेना। अब ये Heena pack तैयार हो चुका है, हमने इसे ओवरनाइट ढक कर रख देना है। देखिए अब ये सुबह कितना डार्क कलर हो चुका है इस मेहंदी का। अब आपने इसे अपने क्लीन बालों में अप्लाई करना है, आपके बालों में ऑयल बिल्कुल नहीं होना चाहिए और इससे आपके बालों में बहुत अच्छा कलर आएगा। सबसे पहले मैंने ये ग्लव्स डाल लिए हैं और अब मैं अपने बालों में इसे सेक्शन बाय सेक्शन अप्लाई करूँगी। आप भी जैसे अपने बालों में अप्लाई करते हैं इसे पूरे बालों में लगा लीजिए और इसे आपने कम से कम दो घंटे अपने बालों में लगा के रखना है। अगर हो सके तो आप अपने बालों में मेहंदी लगाने के बाद शावर कैप ज़रूर लगाएँ। क्यों शावर कैप लगाने से जो मेहंदी है वो ज़्यादा सूखेगी नहीं और निकालने में भी इजी रहेगी। अगर आप इसे 10-15 दिनों में एक बार लगाते हैं अपने बालों में तो आपके बालों का कलर तो अच्छा होगा ही और साथ में बालों की हेल्थ भी काफ़ी अच्छी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक एंड शेयर करना और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह की और भी रेमेडीज़ लेकर आने वाली हूँ। साथ में बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलना, ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो इस तरह से फ्रेंड्स मैंने अपने सारे बालों में अप्लाई करके शावर कैप भी लगा लिया है और दो घंटे तक मैं इसे रखूँगी अपने बालों में। दो घंटे लगाने के बाद आप इसे नॉर्मल वाटर से ही वॉश करेंगे, शैम्पू नहीं करना। और आप जैसे कि रात में आप ऑयलिंग कर सकते हैं और नेक्स्ट मॉर्निंग आप शैम्पू वॉश कर लेना। तो आप देख सकते हैं मेरे बालों में इसका कितना अच्छा कलर आया है। आप भी इसे ट्राई कीजिए और बताइए कि आपको इसका कैसा कलर मिला। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।